तो इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे यहाँ पर ऑनलाइन bijali connection करने के लिए आप घर बैठे आप bijali connection कर सकते हैं। तो bijali connection करने के लिए आपको सबसे पहले आपको क्या करना होगा, एक सुविधा एप्लीकेशन होता है जो आपको बिहार में bijali connection करने के लिए सुविधा नाम का एक एप्लीकेशन हो जो यहाँ पर प्ले स्टोर में मिल जाएगा। प्ले स्टोर पर जो मैंने यहाँ पर डाउनलोड करके रखा है, इसको ओपन कर लेना है। यहाँ पर आप ओपन करेंगे तो इस तरह से आप, आपको पेज देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको क्या करना है कि न्यू कनेक्शन आपको लेना है। तो न्यू कनेक्शन लेने के न्यू कनेक्शन सर्विस वाला सेक्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर न्यू कनेक्शन, यहाँ पर अप्लाई न्यू कनेक्शन का सेक्शन है, इस पर आपको एक बार क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको सारा इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा पढ़ने के लिए, यहाँ पर आप रीड कर लेंगे। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पर प्रोसीड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा। आप जिस भी जिला से होंगे जिला का नाम सेलेक्ट कर लेंगे इस तरह से। इसके बाद यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट नंबर सेंड यहाँ पर टाइप करना है। आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर टाइप करेंगे और टाइप करने के बाद यहाँ पर सेंड ओटीपी का सेक्शन, इस पर क्लिक करेंगे। आपको एक मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा, आपको यहाँ पर ओटीपी डाल लेना है। इसके बाद वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर लेना है। आप ओटीपी इस तरह से दर्ज कर लेंगे। इसके बाद वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर लेंगे, आपका ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ पर आपको ब्लॉक का नाम पहले सेलेक्ट कर लेना है। आप जिस भी ब्लॉक से होंगे यहाँ पर ब्लॉक का नाम सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर सिलेक्ट पंचायत का सेक्शन, यहाँ पर पंचायत का नाम सेलेक्ट करें, जो भी आपका पंचायत होगा सेलेक्ट कर लेंगे इस तरह से। सेलेक्ट करने के बाद ऑटोमेटिक यहाँ पर विलेज का नाम यहाँ पर सेलेक्ट करने का सेक्शन आएगा। यहाँ पर विलेज का नाम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे एक नेक्स्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट डिवीजन का ऑप्शन आएगा, यानी कि जो आपका bijali connection जहाँ से मिलेगा उस डिवीजन का सिलेक्ट करने के आएगा। यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर अपना सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद सिलेक्ट डिवीजन का ऑप्शन यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद सिलेक्ट सेक्शन का ऑप्शन है, यहाँ पर सेक्शन यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। अपना सेक्शन क्लिक करने के बाद नेक्स्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर सेक्शन आ जाएगा। आपको चूज करने के लिए आप किसके लिए bijali connection करना चाहते हैं, घर के लिए या कमर्शियल, यानी कि अपना जो भी आप फैक्ट्री वगैरह चलाते हैं, इंडस्ट्री चलाते हैं, हर घर नल योजना या पब्लिक वाटर के लिए। मैं यहाँ घर का कनेक्शन करने के लिए यहाँ पर डोमेस्टिक वाले पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आता है फेज वन टू थ्री, जो भी फेज आप सिलेक्ट करना चाहते हैं। और रेंज आप अपना जितना वाट रखना चाहते हैं, आप अपना घर में जितना यूज करना चाहते हैं उसके अनुसार यहाँ पर किलो वाट और वाट यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। जैसे मुझे यहाँ पर घर में चलाना तो यहाँ पर एक फेज यहाँ पर लूँगा, लोड यहाँ पर दो सौ पचास वाट लूँगा। यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर लोड यहाँ पर टाइप कर लेंगे। यहाँ पर जैसे मैं दो सौ पचास वाट यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पर अप्लीकांट का नाम टाइप करेंगे, जिसके नाम से आप कनेक्शन लेना चाहते हो उनका नाम लिखेंगे। इसके बाद नीचे उनके फादर का नाम लिखेंगे। मैं यहाँ पर फादर नाम सेलेक्ट कर चुका हूँ। इसके बाद नेक्स्ट का सेक्शन, इस पर क्लिक करेंगे। देखिए मेरा यहाँ पर प्रॉब्लम इसलिए यहाँ पर अल्फ़ाबेटिक आया था क्योंकि यहाँ पर कोई स्पेशल लेटर नहीं डालना है, इसलिए आप यहाँ पर स्पेस ऐसे डालेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद ऑटोमेटिक यहाँ पर आता है आपको एड्रेस टाइप करने के लिए। एड्रेस जो भी आपका होगा एड्रेस यहाँ पर फिलअप करेंगे, जैसे कि हाउस या बिल्डिंग नंबर या स्ट्रीट यानी गाँव मोहल्ला का यहाँ पर स्ट्रीट यानी गली का नाम होता है, यहाँ पर लाइन वन टू थ्री एड्रेस में आपको टाइप करेंगे। आपको अगर मान लीजिए एक लाइन में एड्रेस अगर फुल नहीं अटता होगा तो पूरा आप दूसरा तीसरा आप यहाँ पर ऑप्शन ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर सिटी का नाम से सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर पिन कोड, इसके बाद यहाँ पर ईमेल आईडी होगा तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप छोड़ सकते हैं। मैं यहाँ पर अपना सारा डिटेल फिल कर चुका, जैसे कि यहाँ पर एड्रेस में फिल कर चुका। इसके बाद नेक्स्ट वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर फाइनलाइजेशन ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पर प्रीव्यू फॉर्म के लिए। तो यहाँ पर प्रीव्यू फॉर्म पर पहले आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पर जो भी आपने डिटेल अभी तक फिल किया है वो डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ से बैक आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर सबमिट बेसिक डिटेल पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर सबमिट प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, आपका डिटेल यहाँ पर अभी अभी तक जो भी आपने डिटेल सेव किया है यहाँ तक आपका सेव हो गया है। इसके बाद आपको क्या करना है कि इसको आपको फ़ोटो खींच लेना है या आपको स्क्रीनशॉट इस तरह से क्या करेंगे, अपलोड डॉक्यूमेंट वाले सेक्शन पर चले आएंगे। तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको पहले आपका यहाँ पर आ जाएगा डॉक्यूमेंट अपलोड करने यहाँ पर अप्लीकांट का फोटो, इसके बाद अप्लीकांट का प्रूफ डॉक्यूमेंट चाहिए, यहाँ पर कौन सा डॉक्यूमेंट इनमें से देना चाहते हैं। जैसे मैं यहाँ पर आधार कार्ड ले लेता हूँ, इसके आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद ऑनरशिप यहाँ पर खेत का डिटेल आपको डालना है, यहाँ पर जैसे कि आपको खेत का जो रसीद होगा उसको यहाँ पर डाल लेना है। इसके बाद यहाँ पर एड्रेस प्रूफ में आप क्या देना चाहते हैं, जैसे मैं एड्रेस प्रूफ में भी आधार कार्ड दूंगा तो आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर आधार कार्ड फॉन्ट और लास्ट पेज, यानी कि फॉन्ट यानी कि पहला पेज और लास्ट यानी कि अंतिम वाला यानी कि पीछे वाला पेज। उसी तरह से यहाँ पर ऑनरशिप में यानी कि खेत का रसीद भी उसी तरह से डाल लेना है, जैसे कि एक जमाबंदी डालेंगे और एक आप मेन रसीद जो होगा वो डालेंगे। उसी तरह से यहाँ पर आपको आधार का आधार कार्ड में आप डाल लेंगे, आधार कार्ड का जो होगा आपके पास आधार कार्ड का यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे आप फोटो खींच लेंगे, जैसे मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर पहले आधार कार्ड सिलेक्ट करता हूँ, जैसे मेरे पास यहाँ पर आधार कार्ड तो प्रूफ में यहाँ पर आधार कार्ड ले रहा हूँ। यहाँ पर इस तरह से आप यहाँ पर फ़ोटो खींचना होगा आपको इस तरह से। तो मैं यहाँ पर फ़ोटो खींच चुका हूँ, यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं इस पर और यहाँ पर मेरा सेव हो गया है। और अपलोड करने के लिए यहाँ पर अपलोड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर अपलोड देख रहे हैं कि यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है, इसलिए अब यहाँ पर ओके करेंगे। चलिए मैं ओके कर लेता हूँ। यहाँ पर मेरा आप देख रहे हैं कि एड्रेस प्रूफ यहाँ पर सबमिट हो चुका है, इसलिए यहाँ पर ग्रीन कलर हो चुका है। यहाँ पर ऑनरशिप में आएंगे तो यहाँ पर आपको ऑनरशिप में आपको डालना होगा, जैसे कि खेत का जो रसीद होगा उसको लगाना है। जैसे यहाँ पर मैं फ्रंट साइज का यहाँ से खींच लेता हूँ फोटो और इसको यहाँ पर ओके कर देना है। ओके करने के बाद अपलोड वाला सेक्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर उसी तरह से सक्सेसफुल हो जाएगा। यहाँ देख पा रहे हैं मेरा सक्सेस हो चुका है। यहाँ पर मैं फ्रंट साइज का ले ले चुका हूँ। इसके बाद लास्ट वाला पेज ले लेता हूँ फिर से यहाँ से, या तो आप उसी पेज को दोबारा भी ले सकते हैं जो लास्ट पेज में है। उसी तरह से यहाँ पर सबमिट सब में कर लेंगे। यहाँ पर सक्सेस हो चुका है, ओके कर लेंगे। ओके करने के बाद आप यहाँ पर देख रहे हैं ऑनरशिप मेरा यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब मेरा यहाँ पर एड्रेस प्रूफ का मैं फिर से आधार कार्ड यहाँ से टाइप फ़ोटो खींच लेता हूँ आधार कार्ड का एड्रेस प्रूफ के लिए। यहाँ से सेव कर लेंगे, यहाँ पर अपलोड कर लेंगे।
यहाँ पर सक्सेस हो चुका है, ओके करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं फ्रंट वाला हो चुका है, यहाँ पर लास्ट वाला यानी कि पीछे वाला को यहाँ पर आधार कार्ड का यहाँ पर ले लेना है। तो इस तरह से यहाँ पर फिर से उसी तरह से करेंगे जिस तरह से आपको पिछली बार आप करते आ रहे हैं। यहाँ पर सक्सेस हो चुका है, ओके हो चुका है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मेरा डॉक्यूमेंट यहाँ पर टोटली कंप्लीट हो चुका है। रह गया एक फ़ोटो। यहाँ पर फोटो लेने के लिए आप फोटो कैंडिडेट का यहाँ पर सामने से लेना होगा, या तो आप फोटो आपके पास होगा तो फोटो इस तरह से खींच लें जिस तरह से आधार कार्ड अपलोड। तो जैसा कि मैं यहाँ पर फोटो ले रहा हूँ, यहाँ पर फोटो वाला पर यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे कि आप यहाँ पर अप्लीकांट फोटो लिखा हुआ है उस पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको इस तरह से फ़ोटो ले लेना है। यहाँ से आप क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर आपको सेव कर लेना। जिस तरह से आप एड्रेस वाला प्रूफ सेव कर रहे थे यहाँ पर अपलोड वाले सेक्शन पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर आपको उसी तरह से सक्सेसफुल हो जाए। जैसे कि यहाँ पर सक्सेस हो चुका है, ओके कर लेंगे। यहाँ पर मेरा आप देख रहे हैं कि सारा डिटेल यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है मेरा। तो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। आप यहाँ से पूरी तरह से आपका सक्सेस हो चुका है। यहाँ पर क्लोज कर लेंगे, आपका डिटेल पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। अब आपको रह गया कि आपको आपको स्टेटस चेक करना हो तो कैसे चेक करें। जैसे आपका यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है यहाँ पर bijali connection के लिए आपको इसी तरह से करना होगा। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पर नए होंगे तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं यहाँ पर आपको अप्लीकेंट का यहाँ पर जो मैंने अभी अप्लाई करके दिखाया उसका मैं स्टेटस चेक करके दिखाता हूँ। स्टेटस चेक करने के लिए आपको इसी एप्लीकेशन पर आना होगा और यहाँ पर आने के बाद आप व्यू चेक एप्लीकेशन स्टेटस होगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर रेफरेंस नंबर डालेंगे जो अभी आपने रेफरेंस नंबर प्राप्त किया था। जैसे कि मैं यहाँ पर रेफरेंस नंबर डाल चुका हूँ, जो मेरा रेफरेंस नंबर मिला था उसको आपको क्या करना है कि फिर से यहाँ पर वैलिडेट एंड सेंड ओटीपी पर क्लिक करना होगा। जो आपने अप्लाई करते समय मोबाइल नंबर दिया होगा, जो यहाँ पर लास्ट डिजिट शो कर रहा है उस पर ओटीपी जाएगा। इसके बाद यहाँ पर ओके कर लेंगे, यहाँ पर ओटीपी डालेंगे। इसके बाद यहाँ से आप रेफरेंस नंबर यहाँ पर चेक, इसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। आप आपको स्टेटस चेक करने के लिए यहाँ पर व्यू ओवरऑल एप्लीकेशन प्रोग्रेस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको सारा डिटेल फिल हो जाएगा, जैसे कि आपको यहाँ पर दिया गया है। अप्रूवल हो जाने के बाद यहाँ पर जी मीटर अप्रूवल तक आ जाएगा। यहाँ पर आपका मीटर घर पे आकर लगा दिया जाएगा और जो भी चार्ज होगा मीटर का वो आपको लिया जाएगा और वहाँ पर अपना कंप्लीट सारा करा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। घर में घर बैठे आप यहाँ पर इस तरह से आपको फ्री में कनेक्शन कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।